Welcome दोस्तों, आज दो जुलाई दो हज़ार बीस और इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं आज के टॉप बीस करंट अफेयर्स के बारे में और उनसे बनने वाले क्वेश्चंस के बारे में। ये जो करंट अफेयर है ये आपके आने वाले एग्जाम्स के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन सभी क्वेश्चंस को, करंट अफेयर्स को हमें अच्छे से देखना है, अच्छे से समझना है और याद रखना है। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, जून दो हज़ार बीस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से छत्तीसवां द्विवार्षिक आसियान शिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया था? ऑप्शन हो गए Thailand, Vietnam, Indonesia, Laos, Singapore. Okay, तो जो छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन है ये कहां पे आयोजित किया गया है? वियतनाम में आयोजित किया गया है। अध्यक्षता जो है वो वियतनाम के प्रधानमंत्री गुएन जुआन फूच ने की है, ठीक है। और इसकी विषय वस्तु जो है वो सामंजस्यपूर्ण और उत्तरदायी आसियान है, ठीक है। और ये जो आसियान शिखर सम्मेलन है इसको पहले अप्रैल दो हज़ार बीस में आयोजित करना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन जो महामारी है उसके कारण इसको स्थगित कर दिया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारियो गोमेज निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन हो गए बैडमिंटन, हॉकी, फुटबॉल, शतरंज, टेनिस। ओके, तो जो मारियो गोमो गोमेज है ये किस खेल से रिलेटेड है, किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। ये जर्मनी के पूर्व स्ट्राइकर रह चुके हैं और चौंतीस साल की उम्र में इन्होंने अभी संन्यास की घोषणा की है। इन्होंने जर्मनी के लिए टोटल अठहत्तर कप जीते हैं, ठीक है, और तीन सौ अट्ठाईस बुंदेल बुंडेसलीगा गेम खेले हैं इन्होंने और उसमें एक सौ सत्तर इन्होंने गोल किए हैं, ठीक है। और इन्होंने अपने करियर की शुरुआत भी दो हज़ार छह से सात में बुंडेसलीगा से ही की थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसवें वार्षिक बीईटी पुरस्कारों में दो हज़ार बीस के मानवीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो आपके ऑप्शन हो गए Rihanna, Shakira, Beyonce, Cardi B, Britney Spears. Okay, तो जो दो हज़ार बीस के बीईटी पुरस्कार हुए हैं इनमें मानवीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? पॉप स्टार बेयोंसे को सम्मानित किया गया है, ठीक है। इन्होंने सामाजिक न्याय के लिए, उनके परोपकार और जुनून के लिए इस पुरस्कार से उनको सम्मानित किया है, ठीक है। और जो बीईटी अवार्ड्स है इन्होंने मनोरंजन उद्योग में खो जाने वाले कई लोगों के जीवन को श्रद्धांजलि अर्पित की, जैसे कि रैप पॉपर स्मोक हुए, लिटिल रिचर्ड हुए, जैस फ्लाई हुए और अन्य कई जिनके दुर्भाग्य से मृत्यु हो गई थी। क्लियर है? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी का पहला मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? ऑप्शन हो गए नीतीश कुमार, नरेंद्र मोदी, किरण रिजिजू, पीयूष गोयल, अमित शाह। ओके, तो जो राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी है इसका पहला मोबाइल एप्लीकेशन किसने लॉन्च किया है? किरण रिजिजू ने, ठीक है। और किरण रिजिजू कौन है? ये भारतीय खेल मंत्री हैं, भारत सरकार के खेल मंत्री हैं, ठीक है। और यह प्रतिबंधित पदार्थों और उनके अनजाने उपयोग के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। कौन? यह मोबाइल एप्लीकेशन जो एथलीटों के करियर को प्रभावित कर सकते हैं। एप्लीकेशन का उद्देश्य खेल के विभिन्न पहलुओं पर आसानी से सुलभ जानकारी प्रदान करके एथलीट और जो नाडा है उनके बीच में एक संपर्क स्थापित करना है, ठीक है। नाडा एन ए डी ए, ये इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, मतलब राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी। ओके, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विगी ने अपने मंच पर सिंगल क्लिक चेकआउट अनुभव सक्षम करने के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी में अपने डिजिटल वॉलेट स्विगी मनी की शुरुआत की है? ऑप्शन हो गए H D F C bank, P N B bank, I C I C I bank, Karnataka bank, Yes bank. Okay, तो स्विगी ने अभी आई सी आई सी आई बैंक के साथ एक करार किया है, ठीक है, और डिजिटल वॉलेट अपने ग्राहकों को धन संचय करने और स्विगी पर सभी फूड ऑर्डर्स के लिए उपयोग करने में सक्षम करेगा। स्विगी मनी जो है ये आई सी आई सी आई बैंक की इंस्टा वॉलेट सेवा द्वारा संचालित है, जिसे ए पी आई एकीकरण के साथ क्लाउड प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून दो हज़ार बीस में गुडनी टी एच जॉनसन को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है Finland, Iceland, Norway, Ireland, Sweden. Okay, तो जो गुडनी टी एच जॉनसन है इसको इनको कौन से देश का राष्ट्रपति अभी बनाया गया है? आइसलैंड का राष्ट्रपति इनको बनाया गया है, ठीक है। और इन्होंने अभी ये दूसरा इनका चार वर्ष का कार्यकाल होगा, ठीक है। और इन्होंने टोटल बानवे परसेंट वोट जीते हैं और ये अभी तक की आइसलैंड की सबसे बड़ी जीत है, ठीक है। और राष्ट्रपति आइसलैंड के राज्य प्रमुख है और मुख्य रूप से सीमित शक्तियों के साथ एक औपचारिक भूमिका निभाते निभाते हैं। राष्ट्रपति प्रत्यक्ष लोकप्रिय वोट के माध्यम से चुने जाते हैं। ये जो राष्ट्रपति है कौन सी वोटिंग सिस्टम होता है इनका? प्रत्यक्ष लोकप्रिय वोटिंग सिस्टम के माध्यम से इनको सेलेक्ट किया जाता है, इनको चुना जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्टाम्प अधिनियम डैश में संशोधन वित्त अधिनियम दो हज़ार उन्नीस के माध्यम से लाया गया और बनाए गए नियम एक जुलाई दो हज़ार बीस से लागू होंगे। यहाँ पे खाली स्थान की जगह क्या आएगा? अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ सैंतालीस। ओके, तो जो भारतीय स्टाम्प अधिनियम अठारह सौ निन्यानवे है इसमें अभी संशोधन किया गया है वित्त अधिनियम दो हज़ार उन्नीस के माध्यम से और बनाए गए जो नियम है वो एक जुलाई दो हज़ार बीस से लागू हो जाएंगे। यह राज्यों को एक उपकरण के माध्यम से एक स्थान पर प्रतिभूति बाजार के उपकरणों पर स्टाम्प शुल्क जमा करने में भी सक्षम बनाएगा। इसके अलावा यह प्रणाली पूरे देश में इक्विटी बाजारों और इक्विटी संस्कृति को भी विकसित करने में मदद करेगी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एम ई की सुविधा के लिए निम्नलिखित में से किस शहर में ऑनलाइन स्व प्रमाणन सुविधा शुरू की गई है? ऑप्शन हो गए शिमला, कोलकाता, दिल्ली, लखनऊ, देहरादून। ओके, तो ये सुविधा कहाँ पे शुरू की गई है? शिमला में इसको अभी शुरू किया गया है। और इस सुविधा से जल्द से जल्द उद्यमों को स्थापित करने में सुविधा प्रदान करेगी, सुविधा मिलेगी। और तीन वर्ष के लिए या उद्यम शुरू होने तक जो भी पहले हो तब तक उद्यमी से किसी भी प्रकार का कोई निरीक्षण नहीं किया जाएगा और न ही उद्यमी से कोई आवश्यक मंजूरी मांगी जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुंदेलखंड में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हर घर जल अभियान शुरू किया है? ऑप्शन हो गए बिहार, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान। ओके, तो जो अभी बुंदेलखंड में हर घर जल मतलब हर घर तक पाइप के थ्रू पानी पहुंचाया जाएगा, तो इस अभियान की शुरुआत किसने की है? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस अभियान की शुरुआत की है। और ये जो अभियान है ये जल जीवन मिशन से जुड़ा हुआ है और इस परियोजना पर दस हज़ार एक सौ इकतीस करोड़ रुपए का खर्चा होने का अनुमान ऐसा लगाया गया है। अब यहाँ पे दो हज़ार एक सौ पिचासी करोड़ रुपए की लागत से बुंदेलखंड और विंध्य क्षेत्र में पहले चरण में इस परियोजना से लाभान्वित होंगे और महोबा, ललितपुर और झांसी में चौदह लाख की आबादी भी इस परियोजना से लाभान्वित होगी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? उत्तर प्रदेश। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून दो हज़ार बीस में भारत ने किस देश के साथ एल पी जी व्यवसाय के लिए फिफ्टी फिफ्टी संयुक्त उद्यम कंपनी के गठन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन हो गए पाकिस्तान, बांग्लादेश, रूस, अमेरिका, कजाकिस्तान। ओके, तो जो एल पी जी व्यवसाय के लिए फिफ्टी फिफ्टी संयुक्त उद्यम कंपनी के गठन के लिए जो समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं भारत ने, वो किस देश के साथ किए हैं? बांग्लादेश के साथ किए हैं। ठीक है, भारत और बांग्लादेश ने इस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और समझौते पर जो कंपनीज है, कौन कौन सी कंपनीज के बीच में ये समझौता हुआ है? I O C Middle East F Z E Dubai और R R Holdings Limited Ras Al Khaimah U A E और बांग्लादेश की बेमेस्को एल पी जी की होल्डिंग कंपनी है, इनके बीच में यह हस्ताक्षर किए गए हैं। और यह एल पी जी के आयात की लागत को कम करेगा और बांग्लादेश में उपभोक्ताओं के लिए इसे और अधिक किफ़ायती बनाने में भी मदद करेगा। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई दो हज़ार बीस में अमेरिकी संघीय संचार आयोग ने निम्नलिखित में से किस चीनी कंपनी को राष्ट्रीय सुरक्षा खतरों के रूप में नामित किया है? ऑप्शन है Huawei Technologies, Vivo Communication Technologies Company Limited, Z T E Corporation, one और थ्री दोनों, दो और तीन दोनों। ओके, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हुआवेई टेक्नोलॉजी और जे टी ई कॉरपोरेशन, मतलब फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें वन पहला ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन दोनों करेक्ट है और तीन दोनों ऑप्शन किस में है? चौथे ऑप्शन में है। तो करेक्ट कौन सा हो गया यहाँ पे? चौथा ऑप्शन करेक्ट हो गया। तो अमेरिकी संच अमेरिकी संघीय संचार आयोग है, इसने इसने अभी हुआवेई टेक्नोलॉजी और जेटी कॉरपोरेशन को राष्ट्रीय सुरक्षा खतरों के रूप में नामित किया है। ठीक है, हुआवेई और जेटी दोनों जो है चीन की कम्युनिस्ट पार्टी और चीन के सैन्य तंत्र के साथ इनके घनिष्ठ संबंध है। एजेंसी इन चीनी टेलीफोन कंपनियों को अमेरिकी बाजार में प्रवेश करने पर प्रतिबंध लगाने पर भी विचार कर रही है। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने विश्व का पहला ऑनलाइन बी एस सी प्रोग्रामिंग और डाटा साइंस में डिग्री पेश किया है? ऑप्शन हो गए I I T Bombay, I I T Delhi, I I T Madras, I I T Kharagpur, I I T Kanpur. Okay, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? आई I T Madras. तो मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने विश्व की पहली ऑनलाइन बी एस सी प्रोग्रामिंग और डाटा साइंस में डिग्री पेश की है और इस प्रोग्राम को कौन चलाएगा? आई I T Madras द्वारा चलाया जाएगा। डेटा साइंस सबसे तेजी से बढ़ते क्षेत्रों में से एक है जो दो हज़ार छब्बीस तक लगभग ग्यारह पॉइंट पाँच मिलियन नौकरियां सृजित करेगा। ठीक है, और यह कार्यक्रम कक्षा बारहवीं पास कर चुके किसी भी व्यक्ति के लिए खुला है। मतलब अगर आपने बारहवीं पास की है तो भी आप इस ये जो प्रोग्राम इसको ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल लीडरशिप समिट और फेस्टिवल ऑफ ए आई और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी कोगेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी में निम्नलिखित में से किसने दो पुरस्कार प्राप्त किए हैं? ऑप्शन हो गए रेल सहयोग, ई सहज, Roshni, my government corona help desk, e Rozgar Samachar. Okay, तो यहाँ पे जो कोगेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी है इसमें दो पुरस्कार किसने प्राप्त किए हैं? My government corona help desk ने। ठीक है, और यह कोविड नाइन्टीन के लिए सर्वश्रेष्ठ नवप्रवर्तन सोसाइटी और पीपल्स चॉइस कोविड नाइन्टीन समग्र विजेता की श्रेणियों के तहत ये पुरस्कार इनको दिए गए हैं। और हाल ही में आयोजित कोगेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी लंदन में एक प्रतिष्ठित global leadership summit and festival of A I और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने कोरोना वायरस महामारी को देखते हुए मुद्रास्फीति की घरेलू अपेक्षाओं के सर्वेक्षण को लॉन्च किया है और प्रतिभागियों की प्रतिक्रियाओं को टेलीफोन पर इकट्ठा किया जाएगा? ऑप्शन हो गए R B I, SIDBI, SEBI, I R D A I, NITI Aayog. Okay, तो ये किसने किया है? अभी आर बी आई ने किया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किया है। सर्वेक्षण का लक्ष्य लगभग छह हज़ार परिवारों की मूल्य गतिविधियों और मुद्रास्फीति पर व्यक्तिपरक आकलन करना है। सर्वेक्षण के परिणामों का उपयोग मौद्रिक नीति के लिए इनपुट के रूप में भी किया जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को किस महीने तक विस्तार किया गया है? ऑप्शन हो गए अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। ओके, तो जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है इसको नवंबर दो हज़ार बीस तक विस्तारित कर दिया गया है। ठीक है, और इस योजना के तहत देश भर के अस्सी करोड़ लोगों को अगले पाँच महीने मतलब नवंबर तक मुफ्त अनाज देने की घोषणा भी की गई है। योजना के तहत प्रति माह एक परिवार के हर एक सदस्य को पाँच किलो मुफ्त गेहूं मिलेगा या फिर चावल के साथ एक किलो साबुत चना चना दिया जाएगा। ठीक है, और इसके विस्तार पर लगभग नब्बे हज़ार करोड़ रुपए खर्च होंगे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्टेड अकाउंट्स डे या सी ए डे हर वर्ष कब मनाया जाता है? ऑप्शन हो गए अट्ठाईस जून, उनतीस जून, तीस जून, एक जुलाई, दो जुलाई। ओके, तो जो राष्ट्रीय चार्टेड अकाउंटेंट दिवस है ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है हर साल एक जुलाई को। ठीक है, एक जुलाई को मनाया जाता है। ये दिन उन्नीस सौ उनचास में भारत की संसद द्वारा भारतीय संधि लेखाकार संस्थान की खोज का स्मरण कराता है। आई सी ए आई जो है ये भारत का राष्ट्रीय पेशेवर लेखा निकाय है और विश्व का दूसरा सबसे बड़ा लेखा संगठन है। ठीक है, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना संकट के दौरान छात्रों की शैक्षणिक नियमितता बनाए रखने के लिए किस राज्य ने हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान शुरू किया है? ऑप्शन हो गया बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। ओके, तो ये अभियान किसने शुरू किया है? हमारा घर हमारा विद्यालय मध्य प्रदेश सरकार ने इसको शुरू किया है। अभियान जो होगा ये राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा तैयार किया गया है और इसमें बच्चों को स्कूल जैसे माहौल में ही घर पर पढ़ाया जाएगा और यह योजना जो है ये छह जुलाई दो हज़ार बीस से लागू हो जाएगी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल सरकार ने किस जिले में एक कोविड वॉरियर क्लब की स्थापना की है जिसमें ऐसे लोग शामिल हैं जो बीमारी से उबर चुके हैं और महामारी से निपटने में प्रशासन की सहायता करने को तैयार हैं? ऑप्शन हो गए मुर्शिदाबाद, बांकुड़ा, बीरभूम, उत्तर दिनाजपुर, हुगली। ओके, तो जो पश्चिम बंगाल का मुर्शिदाबाद जिला है है ना, तो वहाँ पे कोविड वॉरियर क्लब की स्थापना की गई है और इसमें ऐसे लोगों को शामिल किया गया है जो इस बीमारी से उबर चुके हैं और महामारी से निपटने में प्रशासन की सहायता करने को भी तैयार है। और यहाँ पे जो वर्तमान में बीमारी से उबरने वाले साठ लोगों को सदस्य के रूप में नामांकित भी किया जा चुका है और सरकार सदस्यों को मानदेय का भुगतान भी करेगी और उनके भोजन और आवास का खर्च भी वहन करेगी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून दो हज़ार बीस में किसे तीन वर्ष की अवधि के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा सॉलिसिटर जनरल के रूप में पुनः नियुक्त किया गया है? ऑप्शन हो गए के के वेणुगोपाल, अनिल सिंह, सत्यपाल, तुषार मेहता, उदित सिंघल। ओके, तो जो अभी सॉलिसिटर जनरल के रूप में फिर से नियुक्ति हुई है वो किसकी हुई है? तुषार मेहता की हुई है। ठीक है, और इनको तीन वर्षों की अवधि के लिए फिर से नियुक्ति दी गई है। के के वेणुगोपाल जो है इनको एक वर्ष की अवधि के लिए भारत के अटॉर्नी जनरल के रूप में भी नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो तुषार मेहता जो है ये सॉलिसिटर जनरल हो गए और के के वेणुगोपाल जो है इनकी फिर से नियुक्ति हुई है किसके रूप में? अटॉर्नी जनरल के पद पे इनकी फिर से नियुक्ति हुई है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम स्ट्रीट वेंडर के आत्मनिर्भर निधि पीएम स्वनिधि पोर्टल का बीटा संस्करण लॉन्च किया गया है। पोर्टल निम्नलिखित योजना कार्यों में से कौन सी सुविधा प्रदान करेगा? ऑप्शन हो गए ऋण आवेदन प्रवाह, आवेदक का ई के Y C, U I D I के साथ एकीकरण, दोनों एक और दो, सभी एक दो और तीन। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पांचवा ऑप्शन, सभी एक दो और तीन। पीएम स्ट्रीट वेंडर के आत्मनिर्भर निधि पीएम स्वनिधि पोर्टल का अभी बीटा संस्करण अभी लॉन्च किया गया है और यह पोर्टल जो है योजना के तहत लाभ उठाने के लिए उपयोगकर्ताओं के लिए एक एकीकृत end to end I T interface प्रदान करेगा और पोर्टल जो है कई योजना कार्यों की सुविधा प्रदान करेगा, जैसे कि ऋण आवेदन का प्रवाह होता है, मोबाइल एप्लीकेशन होती है, आवेदकों का ई के वाई सी होता है, यू I D I के साथ एकीकरण करना और उदय मित्र के साथ एकीकरण करना आदि इसमें शामिल होगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो दोस्तों ये हो गए आज के सभी important top twenty current affairs के क्वेश्चंस और करंट अफेयर्स। तो इन्हें आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसे आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। और अंत में अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। और डेली ऐसे ही करंट अफेयर्स की वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे कुछ और नए करंट अफेयर्स के साथ। जय हिंद।